Welcome students, Brahmastra PYQ series for JEE, इसमें आप सभी का स्वागत है। मैं संदीप सर, आपका मैथ्स टीचर। एक लेसन आपको मिल चुका है जिसका नाम था, क्या नाम था, लास्ट लेक्चर जो हमने कवर किया था वो हमने कवर किया था आई थिंक सीक्वेंस सीरीज। अब ये अपना मॅथेमॅटिकल रीजनिंग है, है ना, ये अपना नहीं matrices एंड डिटर्मिनेंट मैंने दिया था आपको। ये मॅथेमॅटिकल रीजनिंग ये चैप्टर अभी दे रहा हूं, नेक्स्ट चैप्टर अपना सीक्वेंस सीरीज है। इसके ऊपर बेटा एक अपना जैकपॉट है, इसे मैं कहूंगा लॉटरी टॉपिक है अपना। लॉटरी टॉपिक क्यों? क्योंकि यही आपका महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड में भी मैथमेटिकल लॉजिक नाम से ये लेसन है, जिसके ऊपर वहां पे भी तीन चार क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं सीईटी में, लेकिन जेई में मैथमेटिकल रीजनिंग पे एक क्वेश्चन हमेशा आता है। और आपको पता बता दूं कि मोस्टली क्वेश्चन स्टेटमेंट सिंप्लीफाई करो इसके ऊपर आएंगे। तो ये छोटा सा लेसन होने वाला है, छोटा सा वीडियो होने वाला है, देखेंगे इसके क्या क्या क्वेश्चन है। सारे रूल्स, सारे आ, मतलब लॉज ऑफ लॉजिक आपको पता होंगे, ऐसे मैं मान रहा हूं, क्योंकि ये पीवाई की सीरीज है। इसका मतलब कि यहाँ पे थियरी नहीं होगी, यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन की प्रैक्टिस होगी, किस तरीके के क्वेश्चन आए थे उस क्वेश्चंस को डिस्कशन किया जाएगा। ठीक है, तो मुझे निगेशन फाइंड करना है इस वाले एक्सप्रेशन का, मुझे निगेशन फाइंड करना है इस वाले एक्सप्रेशन का और देखना है कि कौन से ऑप्शन से मैच करता है। आपको पता है कि इस स्टेटमेंट का निगेशन फाइंड करने से पहले बाहर और है अंदर एंड है, इसका मतलब मैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ पहले लगा दूं। तो अगर मैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा देता हूं कुछ ऐसे, तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ के अकॉर्डिंग ये होगा ये। और आपको पता है एनी स्टेटमेंट और इट्स निगेशन क्या होता है, टी होता है, एंड क्यू और P, T and any statement that statement. तो आपका आंसर आया पी और पी और क्यू, पी और क्यू, ठीक है ना। तो क्यू और निगेशन क्यू एंड क्यू और पी, तो टी एंड, अभी अपना स्टेटमेंट क्या क्या मिला है आपको, क्यू और पी। यहां पे कौन सा स्टेटमेंट के साथ मैच करा है? हाँ अच्छा, ये तो होगा इसका सिंप्लीफिकेशन, लेकिन इसने निगेशन पूछा है ना, इसका निगेशन भी तो करना पड़ेगा। तो निगेशन क्या होगा, by using De Morgan's law. अगर हम इसको पी और क्यू लिखे तो डी मॉर्गन्स लॉ क्या कहता है, इसका निगेशन होगा निगेशन पी और का होगा एंड, एंड ये आएगा negation Q. So negation P and negation Q. तो बेटा ये आपका आंसर मिल गया आपको, आंसर डी दिल्ली। देखो De Morgan's law, distributive law, complement law, identity law, देन आपका इंप्लीकेशन लॉ, सारे लॉज आपको पता होने चाहिए। जेईई में maximum questions laws of logic के ऊपर ही आएंगे, लॉज ऑफ लॉजिक के ऊपर ही क्वेश्चन आएंगे। तो मुझे ये देखना है कि ये वाला जो स्टेटमेंट है ये कंपाउंड स्टेटमेंट किसके इक्वल है। अभी ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुझे डाउटफुल लग रहा है, अ, क्योंकि आ, मैं जब इसको सॉल्व कर रहा था तब मुझे आंसर प्रॉपर मिल नहीं रहा था, तो ऑप्शंस मुझे चेंज करने पड़ेंगे अगर जरूरत पड़ी तो। ठीक है, सबसे पहले यहां देख लेना आप, ये निगेशन हम अंदर देंगे, निगेशन पी और निगेशन क्यू बाय यूजिंग क्या, डी मॉर्गन्स लॉ, और निगेशन पी एंड क्यू। ये हो गया फर्स्ट स्टेटमेंट। इंप्लीकेशन है negation P and negation Q के साथ, ठीक है, कोई बात नहीं। अभी यहां पे सीधा सा क्या हो सकता है कि मैं ये पूरा एक स्टेटमेंट मान के और इस स्टेटमेंट का और दोनों के साथ डिस्ट्रीब्यूट करूंगा, यानी मैं यूज करने वाला हूं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। देखो ऐसे, ये आपका फर्स्ट स्टेटमेंट है, ठीक है ना, और आपके पास क्या है, ये और और है ना, तो और में तो क्या होगा, और यहां पे और है और यहां पे भी और है, तो एसोसिएटिव लॉ से मैं किसी भी दो को कम, क्लब कर सकता हूं ना, किसी भी दो को क्लब कर सकता हूं, तो क्या बचा मेरे पास, और निगेशन क्यू बचता है, ठीक है, implies negation P and negation Q. देख लेते कि इसका सिंप्लीफिकेशन क्या होगा। यहां पे देखिए बच्चा और है, यहां पे एंड है, मतलब डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाना पड़ेगा। तो निगेशन पी और negation P and negation P और क्यू और निगेशन क्यू, ये हो गया आपका first statement, implication negation P and negation Q, ठीक है। आपको पता है कि एनी स्टेटमेंट का खुद के साथ निगेशन क्या होता है, वही स्टेटमेंट एंड निगेशन पी और क्यू और क्यू और निगेशन क्यू, ठीक है, यहां तक आ गए। Imply implies negation P and negation Q. अब यहां पे वापस से आपको एक चीज आपने नोटिस की होगी कि निगेशन पी एंड है, यहां पे एंड है, यहां पे और है, तो आप एक काम कर सकते हो, वापस से आप इसके लिए जा सकते हो, वापस से आप डिस्ट्रीब्यूटिव के लिए जा सकते हो। तो क्या होगा, तो क्या होगा, negation P and negation P और निगेशन पी एंड क्यू और निगेशन क्यू, ठीक है, यहां पे या, या फिर एक काम करेंगे, इसको मैं थोड़ा अलग तरीके से कर लेता हूं।
इसको थोड़ा सा अलग तरीके से कर लेता हूं क्योंकि यहां पे आपको दिख रहा है कि इंप्लीकेशन साइन है नहीं, यहां पे इंप्लीकेशन साइन है नहीं, तो मैं थोड़ा सा अलग तरीके से करने की कोशिश करता हूं क्योंकि मैं जो कर रहा था उस हिसाब से तो आंसर नहीं बन रहा है। तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि P इंप्लाइज या फिर अपन कहे A implies B, A implies B का सिंप्लीफिकेशन क्या होता है, निगेशन A और B। तो यहां पे मेरा एक स्टेटमेंट है ऐसा और दूसरा स्टेटमेंट है ऐसा, इन दोनों के बीच में क्या है, इंप्लीकेशन है। तो इंप्लीकेशन रूल क्या कहता है, निगेशन ए और बी, मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन, फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन, ठीक है, negation of P and Q, और ये क्या है, निगेशन पी एंड क्यू। देखो इंप्लीकेशन लॉ क्या कहता है, और second statement as it is, second statement as it is. अब धीरे से क्या करेंगे अपन, ये निगेशन अंदर देंगे, तो ये निगेशन अंदर देंगे तो ये निगेशन कैंसिल होगा, तो ये पी एंड क्यू होगा, और का होगा एंड, ये निगेशन जाएगा इसे, तो ये बनाएगा ऐसे, और negation P and negation Q. अब आप एक काम कर सकते हो, किसी भी दो टर्म्स को एक साथ ले सकते हो, ठीक है ना। किसी भी दो टर्म को एक साथ लेने का मतलब क्या है कि first term and last term में एक साथ ले लेता हूं ताकि मुझे आ, कुछ कॉमन निकलता है क्या, नहीं, कॉमन कुछ भी नहीं निकलता है। देखो मेरे पास कैसे स्टेटमेंट आ रही है, है ना, ये ऑप्शंस में मुझे इसको बिठाना है। कुछ कॉमन निकलता है, कुछ कॉमन निकलने का चांस दिख रहा है, नहीं, कुछ कॉमन निकलने का चांस तो दिख नहीं रहा। तो ये यहां पे मैं ब्रैकेट कर लेता हूं, यहां पे मैं ब्रैकेट कर लेता हूं। इसके बाद ये सारा एंड, ठीक है, इसमें थोड़ा सा एंड एंड है ना, इसमें सीक्वेंस चेंज कर लेता हूं मैं, इन दोनों को एक साथ ब्रैकेट में ले लेता हूं, क्यू एंड पी और निगेशन क्यू। यहां सिंप्लीफिकेशन का चांस लग रहा है मुझे, यहां सिंप्लीफिकेशन हो सकता है, और negation P and negation Q, ठीक है। अब यहां पे पी एंड, यहां पे एंड है, यहां पे और है, इसका मतलब कि यहां पे डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगेगा, क्यू एंड पी और क्यू एंड निगेशन क्यू क्या होगा, F statement and its negation क्या होता है, एफ होता है, और negation P and negation Q. F और एनी स्टेटमेंट, देखो एफ और एनी स्टेटमेंट क्या होता है, अगर टी और एफ बोले तो टी होता है, एफ और एफ बोले तो एफ और एफ बोले तो एफ होता है। इसका मतलब स्टेटमेंट और इट्स निगेशन स्टेटमेंट होता है। तो P and Q and P, ये और negation P and negation Q, ठीक है। अब एंड एंड है ना, तो मुझे किसी भी दोनों को क्लब कर सकता हूं मैं, तो यहां पे कुल मिला के क्या आएगा, पी एंड क्यू आएगा और negation P and negation Q, ऐसे आंसर आएगा, जो कि मैंने इसके पहले भी बोला था कि ऑप्शन में मुझे दिख नहीं रहा, लेकिन यही आंसर है। तो मुझे ये ऑप्शन डी चेंज करके यहां पे ये लिखना होगा। ये क्वेश्चन में करेक्शन है, मैं भी जब सॉल्व कर रहा था तब मुझे रियलाइज होता हुआ था कि ये क्वेश्चन गलत प्रिंट हुआ है। तो ये क्वेश्चन का आंसर ये जो मिला है वही ऑप्शन डी है, वही आंसर है आपका, याद रखिए। Next question, P and Q दो स्टेटमेंट्स है, तो मुझे इसका सिंप्लीफिकेशन करना है। अभी मैंने इंप्लीकेशन लॉ आपको, आपको लिखाया था, इंप्लीकेशन लॉ आपको दिया था मैंने, तो उसके हिसाब से पहले तो निगेशन, अ, अंदर देंगे by using De Morgan's law और negation P implies negation Q. अब यहां पे पी और निगेशन, आपको इंप्लीकेशन लॉ क्या दिया था मैंने, ए इंप्लाइज बी का क्या होता है बोला था मैंने, निगेशन ए और बी बोला था, इसका मतलब निगेशन पी और निगेशन क्यू ऐसे होगा। तो निगेशन पी और ये निगेशन अंदर देंगे तो क्या होगा, ये निगेशन अंदर देंगे तो क्या होगा, ऐसे होगा, है ना। ये निगेशन कट हो जाएगा, पी आएगा और का होगा एंड, ये निगेशन भी कैंसिल हो जाएगा। क्या ये मेरे पास ऐसे कोई ऑप्शन है या मुझे और इसको सिंप्लीफाई करना है, क्योंकि ये और भी सिंप्लीफाई हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे और यहाँ पे एंड है, मतलब डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा सकता हूं मैं। तो और P and negation P and Q, so negation P और पी यानी T, T and statement, T and statement, statement, T and statement क्या आता है, statement. So negation P and Q, ये मुझे आंसर मिला। एक बार देख लेते कि अपन, अ, अपना ऑप्शन में से तो कोई ये तो इसकी इक्वल नहीं है। अब मुझे ऑप्शन सिंप्लीफाई करने पड़ेंगे। अगर मैं इस ऑप्शन डी को सिंप्लीफाई करूं तो ये क्या होगा बेटा, पी और पी है ना, पी और पी, और यहां पे क्या होगा, एंड पी और निगेशन क्यू। पी और पी क्या होता है, पी, पी एंड पी और निगेशन क्यू, क्योंकि इसकी इक्वल तो आएगा नहीं, तो इसे छोड़ ही दो, इसे छोड़ ही दो, इसकी इक्वल तो आएगा नहीं। इसको सिंप्लीफाई करके देख लेते हैं, यहां पे और है, यहां पे एंड है, पी और निगेशन पी यानी क्या होगा ये T and and P और Q, T and statement statement, तो ये भी आंसर आएगा नहीं। निगेशन P और Q, देखिए यहाँ पे आ, कहीं पे अपना कुछ कैलकुलेशन तो गलत नहीं हुआ है, एक बार देख लेते हैं अपन। निगेशन P और second statement as it is, negation मैंने अंदर दिया, निगेशन P और P and negation P, हाँ यहां पे मेरी गलती हुई है, यहां पे मेरी गलती हुई है। जब मैं निगेशन ये दे रहा था ना इसको, तो ये बनता है, ये यहां पे, यहां पे मेरी गलती हो गई थी। देखो निगेशन P और P and negation P, negation P और Q और Q ऐसे आना चाहिए, ठीक है। तो निगेशन P और P क्या होगा, T, T and negation P और Q, T and statement statement. तो आपका आंसर आना चाहिए निगेशन P और Q, जो कि मेरे पास ऑलरेडी प्रेजेंट है। यस, यहां पे छोटी सी गलती हुई थी जब हम रूल यूज कर रहे थे। तो बेटा ये कॉन्ट्राडिक्शन है, टॉटोलॉजी है, क्या है, एक बार तो यूज करेंगे कि रूल्स लगा सकते हैं क्या, अगर नहीं तो आप ट्रूथ टेबल से भी जा सकते हो, वो भी काफी आसान होता है ट्रूथ टेबल से जाना। तो मैं एक काम कर लेता हूं, इसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश करता हूं। अगर वो वाला मेथड फेल जाता है तो इससे जाएंगे, ट्रूथ टेबल से जाएंगे। तो देखो ये एक फर्स्ट स्टेटमेंट है आपके पास और इंप्लीकेशन है सेकंड स्टेटमेंट के साथ। तो negation of first statement, negation of first statement और निगेशन ऑफ फर्स्ट स्टेटमेंट और second statement as it is, second statement as it is, ठीक है। ये आपका इंप्लीकेशन का रूल होता है। ये negation P and negation Q और इंप्लीकेशन में निगेशन P और negation Q, negation P और negation Q, second statement as it is. ये निगेशन अंदर देंगे तो ये ऐसे होगा, और निगेशन P और निगेशन Q, क्या यहां से कॉमन क्या निकल निकलेगा, निगेशन P और कॉमन निकलेगा। निगेशन P और कॉमन निकला तो क्या बचा, सब कुछ और का खेल है भाई साहब, सब कुछ और का खेल है। इसका मतलब ये T आएगा, स्टेटमेंट स्टेटमेंट और T T होता है, मतलब इसका आंसर क्या हुआ, इसका आंसर हुआ टॉटोलॉजी। या फिर आप ट्रूथ टेबल से भी जा सकते हो, अगर आपको बाय लॉज ऑफ लॉजिक नहीं जाना है तो आप ट्रूथ टेबल से भी जा सकते हो, याद रखना, ठीक है। इसने पूछा है कि आ, ये डेल्टा इन इन्वर्टेड डेल्टा में से कौन सा ऑपरेशन में लगा दूं ताकि ये स्टेटमेंट टॉटोलॉजी हो जाए, ताकि ये स्टेटमेंट टॉटोलॉजी हो जाए। तो ऑप्शन से जाना पड़ेगा। लेट्स से कि ऑप्शन ए के बारे में हम बात करें तो P implies Q, delta को क्या लिखा है इसने, और लिखा है।
और इन्वर्टेड डेल्टा को भी और लिया है। क्या ये ऑप्शन सही है? अगर ये ऑप्शन सही है तो इसका आंसर टॉटोलॉजी आना चाहिए। इंप्लीकेशन लॉ के अकॉर्डिंग निगेशन पी और क्यू होता है, और पी और क्यू यहां पे तो है सारा और का खेल है, तो मैं जो चाहे दो टर्म एक साथ ले सकता हूं। मैंने निगेशन पी और पी को एक साथ लिया और बचा क्या, क्यू और क्यू, क्यू और क्यू क्या होगा, क्यू होगा। निगेशन पी और पी होता है टी, टी और एनी स्टेटमेंट टी, मतलब कि मेरा ऑप्शन ए सही ऑप्शन है, सही है, आ तो गया आंसर, है ना, ऑप्शन से करना पड़ेगा। अच्छा भाई, ये क्वेश्चन पूछा था 2023 में, काफी अच्छा क्वेश्चन था। पीक्यूआर के ट्रूथ वैल्यूज निकालना है। अब आप, आपको पता है कि इंप्लीकेशन में टी इंप्लाइज एफ ही सिर्फ एफ आता है, मतलब ये स्टेटमेंट फॉल्स होने के लिए इसे क्या होना पड़ेगा, इसे होना पड़ेगा ट्रू और इसे होना पड़ेगा फॉल्स। अगर ये फॉल्स है, याद रखना, अगर ये फॉल्स है तो फॉल्स में क्या होता है, एफ और एफ ही तो एफ होता है, यानी ये दोनों एफ होने चाहिए, यानी निगेशन पी होना चाहिए एफ और आर होना चाहिए एफ। आर की वैल्यू तो मिल गई, अगर निगेशन पी एफ है तो पी क्या है, ट्रू है, तो पी और आर की वैल्यू मिल गई। अब क्यू की वैल्यू देख लेते हैं भाई, टी कब आता है आंसर, एंड में टी कब आता है आंसर, टी एंड टी रहा तो इसका मतलब ये पी और क्यू, ये जो पी और क्यू है ये भी तो ट्रू है। टी आंसर कब आता है, टी एंड टी टी आता है, मतलब ये ट्रू है, ये ट्रू है, इसमें मतलब ये पी और क्यू ट्रू है और पी ऑलरेडी ट्रू है, तो क्यू क्या होगा, क्यू भी तो ट्रू होगा, क्योंकि टी और टी टी आता है, है ना। तो क्यू का वैल्यू आप देख लेना, ऑलरेडी पी क्या है, ट्रू है, पी है ट्रू, टी और एफ टी आता है, नहीं यहां पे ऐसे नहीं चलेगा, मतलब यहां से क्यू की वैल्यू दोनों होने का चांस है, क्योंकि पी अपना ट्रू है ना, टी और टी टी आता है, टी और एफ एफ आता है, टी और एफ टी आता है, मतलब यहां पे इसका वैल्यू ट्रू है फॉल्स दोनों में से कोई भी हो सकता है, लेकिन क्योंकि एक ही वैल्यू मुझे बतानी है, चलो ये सेकंड चांस लेंगे। इसमें इसकी वैल्यू निगेशन पी और एफ भी तो टी है, और इसमें से ये वाला एफ है, ये वाला अगर एफ है तो मुझे इसकी वैल्यू क्या लिखनी पड़ेगी, क्योंकि एफ और आंसर टी आने के लिए ये टी होना ही पड़ेगा, ये टी होना ही पड़ेगा, ठीक है ना। लेकिन मुझे क्यू की वैल्यू चाहिए थी, हाँ यहां पे, यहां पे तो गलती हो रही है, यही तो गलती हो रही है। निगेशन क्यू, तो Q ट्रू है, सॉरी Q अपना क्या है, तो ये छोड़ देंगे, Q अपना ट्रू है, Q अपना क्या है, ट्रू है। Q अगर ट्रू है तो P क्या हो सकता है, ठीक है, P की वैल्यू निकालनी है ना। Q अगर ट्रू है तो ये ट्रू भी हो सकता है तब भी ट्रू आएगा, ये F भी हो सकता है तब भी T आएगा। तो ये सेकंड चांस ले लेंगे। सेकंड चांस में निगेशन P और R ये क्या है, टू है, ये F है, ये F है, इसका मतलब इसे ट्रू होना ही पड़ेगा तभी तो आंसर T आएगा। अब निगेशन P अगर ट्रू है तो P क्या रहेगा, F रहेगा, P क्या रहेगा, F रहेगा। तो P की वैल्यू F, Q की वैल्यू ट्रू, R की वैल्यू F, यानी F T F। ऑप्शन कौन सा है, F T F वाला, ये पहला ऑप्शन है। या फिर आप ऑप्शन से भी जा सकते हो, ऑप्शन पुटअप करके भी जा सकते हो। अगर ये चीजें नहीं करना है तो बाय पुटिंग ऑप्शन भी आप जा सकते हो, ठीक है। इसका इक्विवेलेंट स्टेटमेंट मुझे बताना है, इस क्वेश्चन का इक्विवेलेंट स्टेटमेंट मुझे बताना है। सबसे पहली बात देखो, ऑप्शन बी हम देख लेते हैं, इसे मैं ए इंप्लाइज बी लिख सकता हूं ना, लिख सकता हूं ना ए इंप्लाइज बी, क्योंकि इंप्लीकेशन लॉ के अनुसार यही तो होगा। मतलब option C, sorry option C इसका आंसर आ रहा है, ऑप्शन सी इसका आंसर आ रहा है। लेकिन ये क्वेश्चन अलग से आ, मतलब और एक पॉसिबिलिटी है कि दूसरा कोई आंसर आ, भी आ सकता है क्या इसका, नहीं, ऑप्शन सी आंसर आएगा इसका। देखो सीधी सी बात है, ऑप्शन सी आंसर आएगा। I have fever, I will not take medicine, I will take rest. तो अगर स्टेटमेंट अपने पास है if I have fever, if I have fever मतलब P implies I will take medicine, I will take medicine मतलब negation Q, and I will take rest मतलब R। मुझे क्या करना है, इस स्टेटमेंट को इस ऑप्शन में बिठाना है, इस स्टेटमेंट को इस ऑप्शन में बिठाना है, ठीक है, कोई बात नहीं। आपको पता है कि बाय यूजिंग कंडीशनल लॉ ये निगेशन P और निगेशन Q एंड R होता है, ठीक है, ओके। तो यहां पे तो कोई सिंप्लीफिकेशन अब होगा नहीं, मुझे यह देखना पड़ेगा कि ऑप्शन में से किसका सिंप्लीफिकेशन ये बनता है, ऑप्शन में से किसका सिंप्लीफिकेशन ये वाला बनता है, मुझे वही चेक करना है। और सीधा समझ में आ रहा है कि ये बनता है ऑप्शन सी। ये देखो यहां से निगेशन पी कॉमन निकालो तो और क्या बचेगा, निगेशन क्यू एंड आर बचेगा। तो ये आंसर मिल गया मुझे ऑप्शन सी।
निगेशन पी और कॉमन निकालो ना, निगेशन क्यू एंड आर बचता है, तो ये मेरे पास ऑप्शन है, ऑप्शन सी, सिंपल बन गया ना आंसर। तो मुझे कहा गया है कि एस वन टॉटोलॉजी है और एस टू कॉन्ट्रडिक्शन है, तो एस वन एस टू में से ट्रू कौन है। चलो मैं बाय रूल्स जा सकता हूं या फिर मैं ट्रूथ टेबल्स भी जा सकता हूं। एक बार ट्राई करेंगे बाय रूल जाने का। तो निगेशन पी और क्यू और पी एंड निगेशन क्यू, यहां पे कोई सिंप्लीफिकेशन तो हो नहीं रहा। अगर यहां पे कोई सिंप्लीफिकेशन हो नहीं रहा तो मैं काम करता हूं ट्रूथ टेबल से जाता हूं, क्योंकि वैसे भी दो ही स्टेटमेंट है ना, तो मैं ट्रूथ टेबल निकल रहा हूं अभी एस वन के लिए। तो T T F F T F T F, ठीक है। पी इंप्लाइज क्यू क्या होगा, T F T T, negation Q, negation Q होगा F T F T, P and negation Q, P and negation Q, P and negation Q मतलब इन दोनों में एंड, एंड में क्या होता है T and F F, T and T T F, और ये भी एफ। तो इसे मान लीजिए कि ए है, इसे मान लीजिए बी है, एंड में ए और बी में क्या करना है, ए और बी, ए और बी, इन दोनों में और, और में टी एफ क्या होता है, T, T T T, F F F, F F F. तो ये तो टॉटोलॉजी आया नहीं, मतलब एस वन रॉन्ग है, एस वन रॉन्ग है, एस वन रॉन्ग वाला ये मेरे पास ऑप्शन है। अब मुझे देखना पड़ेगा कि एस टू कैसा है। एस मतलब ये तो दो, दोनों, ये ऑप्शन तो गया, ये भी ऑप्शन गया, अब इन दोनों में से कोई आंसर आ सकता है। अब मुझे एस टू का सिंप्लीफिकेशन करूं या टेबल निकालूं, एस टू का सिंप्लीफिकेशन करें या टेबल निकाले, ठीक है। यहां पे एस टू ले तो लेता हूं मैं। एस टू स्टेटमेंट क्या है मेरा, एस टू है मेरा negation P implies negation Q and negation P और क्यू, ठीक है। क्या मैं इसको सिंप्लीफाई करूं? अगर मुझे सिंप्लीफाई करना है तो पी और सेकंड स्टेटमेंट का निगेशन नहीं, सॉरी, इंप्लीकेशन लॉ क्या कहता है, इंप्लीकेशन लॉ क्या कहता है, ए इंप्लाइज बी क्या कहता है, फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन और second statement as it is, first statement का निगेशन और second statement as it is, ये स्टेटमेंट एज इट इज।
अभी इसको भी आप ट्रूथ टेबल से कर सकते थे, हाँ? इसे भी ट्रूथ टेबल से कर सकते थे, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूं कि, अ, ये ऐसे करूं मैं, अ, बाय यूजिंग लॉ, क्योंकि negation Q and negation P और निगेशन क्यू और क्यू ये होगा टी, टी और स्टेटमेंट टी, टी और स्टेटमेंट टी। तो एस टू आपका क्या है, कॉन्ट्राडिक्शन है, लेकिन एस टू तो मेरा टॉटोलॉजी मिला है, एस टू मुझे क्या मिला है, टॉटोलॉजी मिला है, मतलब एस वन भी रॉन्ग है और एस टू भी रॉन्ग है, दोनों। और ये तो टॉटोलॉजी है नहीं, और उसने एस टू को कॉन्ट्राडिक्शन बोला था, लेकिन एस टू क्या मिला मुझे, टॉटोलॉजी मिला। तो दोनों स्टेटमेंट गलत है, एस वन भी रॉन्ग है एंड एस टू भी रॉन्ग है, ठीक है। ऋषि जज, ऋषि इज ऑनेस्ट, Rishi is not arrogant. तो निगेशन फाइंड करना है, याद रखना निगेशन फाइंड करना है। इफ ऋषि इज जज एंड ऋषि इज जज मतलब पी एंड नॉट एरोगेंट मतलब सॉरी ऋषि इज जज मतलब A and is not arrogant मतलब सी, इफ के बाद देन इज ऑनेस्ट मतलब बी। इसका मुझे निगेशन फाइंड करना है, लेकिन आपको पता है कि, अ, इंप्लीकेशन है तो ये पहले क्या होगा, फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन और second statement as it is, ऐसे होता है। अब इसका क्या फाइंड करना है, निगेशन। इसका निगेशन यानी ये निगेशन हटा दो, ए एंड सी और की जगह करो एंड निगेशन बी। क्या ये ऐसे मेरे पास ऑप्शन है? यस बिल्कुल है, ये देखिए ऑप्शन बी उल्टा लिखा है, सिर्फ ऐसे लिखा है, बिल्कुल मेरे पास ऑप्शन है option B. Hmm, next consider the following two prepositions 2022 के क्वेश्चन से। If the preposition evaluated as false, ये अगर फॉल्स है तो फिर P1 P2 की वैल्यू निकालो, P1 P2 की वैल्यू निकालो, ट्रू फॉल्स वगैरह। एक काम करेंगे, इससे जाएंगे ट्रूथ टेबल से, इसका टेबल बनाएंगे पहले। याद रखना मैं कैसे क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूं। P Q T T F F T F T F। सबसे पहले मुझे इसका टेबल निकालना है, तो इसके लिए मुझे निगेशन पी लगेगा, निगेशन पी और क्यू ये एक साथ निकाल लेता हूं, निगेशन पी और क्यू। निगेशन पी मतलब एफ, एफ और टी टी, एफ और एफ एफ, टी और टी टी, टी और एफ टी, ठीक है। बाद में क्या है, पी इंप्लाइज, पी इंप्लाइज ये निगेशन पी और क्यू, तो टी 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 होगा, टी एफ एफ होगा, ये टी होगा, ये टी होगा, ठीक है। अब एक चीज आपने नोटिस की होगी कि ये प्रीपोजिशन एफ कहां पे है, सिर्फ इस वैल्यू पे। इसने दिया है कि ये प्रीपोजिशन फॉल्स है, तो ये प्रीपोजिशन फॉल्स है जब पी क्या है, यहां पे एक चीज आपको समझ में आई होगी कि ये फॉल्स होने का चांस तभी है अगर पी क्या है, ट्रू है और एफ क्या है, फॉल्स है। देखो कितने अच्छे तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करो मैं। इसकी वैल्यू एफ एक ही बार में पॉसिबल है जब पी ट्रू है एफ फॉल्स है। तो मुझे अब मुझे देखना है कि पी ट्रू है और सॉरी पी ट्रू है और क्यू फॉल्स है, पी ट्रू है क्यू फॉल्स है, तो इसका क्या होगा, पी ट्रू है क्यू फॉल्स है, तो negation T implies negation F, तो negation of T implies T, T implies T क्या आता है, टी इंप्लाइज टी एफ आता है, sorry T implies T T आता है, टी इंप्लाइज टी टी आता है, और निगेशन टी क्या आता है, एफ, मतलब पी वन फॉल्स है, पी वन फॉल्स है। अब मुझे पी टू के बारे में देखना है। पी टू में पी की वैल्यू ट्रू है, क्यू की वैल्यू फॉल्स है, एंड ट्रू है और फॉल्स है, ठीक है। हाँ, so T and T and F और एफ, टी एंड टी कितना आता है टी, एफ और एफ कितना आता है एफ, टी एंड एफ कितना आता है एफ, तो दोनों फॉल्स है, दोनों फॉल्स है, ये आंसर आ गया। देखो कितने अच्छे तरीके से क्वेश्चन किया मैंने। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन किया जा सकता है। पहले तो मैंने इसका टेबल बनाया, उसमें से मुझे पता चला कि भाई ये एफ तभी हो रहा है जब टी, पी का वैल्यू टी एंड क्यू का वैल्यू एफ है, बस वो दोनों वैल्यू जिसमें रख दिए इसकी वैल्यू निकाल दिया, बस। ऐसे भी आपको करना होता है। मतलब आपके हाथ में के चार मार्क दे रहा हूं मैं आपको, एकदम लॉटरी टॉपिक है, एकदम हाथ में, हाथ में है आपके। निगेशन निकालना है इस एक्सप्रेशन का, इस एक्सप्रेशन का निगेशन ऑप्शन देखो कितने छोटे छोटे ऑप्शन है, ठीक है। तो इसका निगेशन निकालना है, पहले इसका मैं इक्वल तो निकालूं। अब ये इंप्लीकेशन हटाने के लिए पहले तो फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन।
फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन और second statement as it is, ठीक है। अब ये निगेशन अंदर देंगे तो ये होगा negation Q and P and और का होगा एंड निगेशन पी और क्यू, ठीक है। ये निगेशन अंदर दे दो। याद रखना कि इस सारे का निगेशन भी मुझे फाइंड करना है वापस। ये निगेशन पहले मैं तो सिंप्लीफाई कर रहा हूं ना, तो ये क्यू हुआ, ये क्यू एंड का बना और ये बना निगेशन पी एंड ये पी हट गया एंड बना निगेशन क्यू। देखो एक बार देख लेते कि सही है क्या। इंप्लीकेशन में फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन, फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन और सेकंड, हाँ ये गलती हो गई यार, यहाँ पे धीरे से करना पड़ेगा, ये गलती हो रही है। देखो इंप्लीकेशन में क्या होता है, फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन, तो फर्स्ट स्टेटमेंट यानी सिर्फ इतना ही है ना, और second statement as it is, और second statement as it is, ऐसे ये निगेशन सिर्फ इस पे एप्लीकेबल है फर्स्ट स्टेटमेंट पे। तो ये क्या होगा, क्यू और निगेशन पी, क्यू और निगेशन पी और निगेशन पी और क्यू। तो यहां पे निगेशन पी और निगेशन पी और कॉमन भी तो निकल रहा है, और सारा और का खेल है, सारा खेल ही और का है। तो ये बन के, हाँ ये सेम स्टेटमेंट और सेम स्टेटमेंट स्टेटमेंट सेम स्टेटमेंट, तो ये निगेशन पी और क्यू को मैं पी इंप्लाइज, ठीक है, इसका निगेशन भी तो निकालना है। अब इसका निगेशन क्या आएगा, इसका निगेशन आएगा P and negation Q, P and negation Q, यानी ये निगेशन है पी इंप्लाइज क्यू का। तो ये आंसर मिला मुझे ऑप्शन सी, ये निगेशन, तो निगेशन ये आंसर अपने को मिल गया। हम्म, 26 जनवरी 2022, let R belong to be such that logical statement tautology है। ये स्टेटमेंट टॉटोलॉजी दी है, P Q negation P negation Q, R की वैल्यू क्या होगी, वो जो स्टेटमेंट हो टॉटोलॉजी है।
वो स्टेटमेंट टॉटोलॉजी होने के लिए आर की वैल्यू क्या ले लूं? चलो ऑप्शन ले लेंगे, ऑप्शन से जाएंगे। अगर मैं आर की वैल्यू पी लेता हूं तो पी और निगेशन पी क्या होगा? ऑप्शन ए की बात करें तो पी और निगेशन पी क्या होगा? ट्रू होगा। T implies P and Q और पी, ठीक है। मुझे यह आंसर टॉटोलॉजी मिल सकता है क्या? ठीक है, नहीं मिल सकता क्योंकि आगे कुछ सिंप्लीफाई हो ही नहीं रहा। तो ऑप्शन ए तो छोड़ ही दो, और थोड़ा आगे जाएंगे, ऑप्शन बी चेक करने के बजाय ये चेक करेंगे, निगेशन पी और P negation P, negation P और negation P negation P, implication P and Q और निगेशन पी, आर की वैल्यू निगेशन पी है तो निगेशन पी इंप्लाइज, ठीक है, आपको पता है कि इंप्लीकेशन हटाने के लिए फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन करना होता है और second statement as it is, P and Q और निगेशन पी। तो ये पी और और का खेल है ना, तो क्लब करेंगे इन दोनों को और पी एंड क्यू। देखो स्टेटमेंट और इस निगेशन ट्रू होता है, टी और एनी स्टेटमेंट टी होता है, मतलब आपका ये टॉटोलॉजी दे रहा है निगेशन पी के लिए, तो ये आपका आंसर है, ये आपका आंसर है, ठीक है ना। अब मुझे इसका इक्विवेलेंट स्टेटमेंट निकालना है, ऑप्शन से जाना पड़ेगा, या इसको सिंप्लीफाई करूं थोड़ा सा, निगेशन अंदर दे दूं, क्यू और क्यू। अब सारा और का खेल है, मतलब मैं चाहे जिन कोई भी दो को एक कर सकता हूं, निगेशन पी और टी, तो ये टॉटोलॉजी आ रहा है। अब मुझे ये देखना है कि ऑप्शन में से कौन टॉटोलॉजी आंसर देता है, ऑप्शन में से कौन टॉटोलॉजी आंसर देता है, ठीक है, इसके बारे में देख लेते हैं। तो ये निगेशन क्यू, ये तो कभी आएगा नहीं, निगेशन क्यू और second statement as it is, इसे मैं इंप्लीकेशन लगाऊं तो निगेशन क्यू और पी एंड निगेशन क्यू और Q T, T and statement statement, तो ये भी तो आंसर आएगा नहीं, मुझे टॉटोलॉजी आंसर चाहिए, इसके बारे में देख लेते फिर।
निगेशन हटाना है तो निगेशन पी और second statement as it is, है ना। इसके बाद निगेशन पी और ये भी इंप्लीकेशन हटाना है तो निगेशन पी और क्यू, सब सारा और का खेल है, तो ये हो गया निगेशन पी और क्यू। टॉटोलॉजी तो आ नहीं रहा, ये भी नहीं आ रहा है, तो इसके बारे में देखना पड़ेगा। निगेशन पी और second statement as it is, हाँ तो ये निगेशन पी और पी और क्यू यानी टी और क्यू, ये होता है टी। तो आपका आंसर मिल गया बेटा आपका ऑप्शन डी। इस तरीके से क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। Which of the following is tautology, तो ये सीधा सा बाय ट्रूथ टेबल भी कर सकते हो या फिर मैं इसको सिंप्लीफाई करके दिखाता हूं। अगर आपको लगता है कि नहीं सर ट्रूथ टेबल से बहुत लंबा जाएगा, हम चार ऑप्शन चेक करें क्या, तो लॉज यूज करने पड़ेंगे। लॉज कैसे यूज करेंगे? एंड एंड का खेल है, मतलब Q and Q negation Q एक साथ ला सकते हो आप, ले लिया आपने एक साथ, तो बचा क्या? And P. Statement and its negation F आता है, एफ एंड स्टेटमेंट एफ आता है, लेकिन मुझे टॉटोलॉजी चाहिए। चलो मैं ऑप्शन बी की तरफ बढ़ता हूं। सारा एंड का खेल है, सारा एंड का खेल है, मतलब जो मुझे अच्छे अच्छे लगते हैं वो एक साथ ले सकता हूं मैं। तो मैं क्या करूंगा, देखो सबसे पहले पी एंड निगेशन पी क्या होता है, एफ, कुछ भी एक साथ लेने की जरूरत नहीं, ये and F, F and statement F होता है, तो ये भी गया। चलो ऑप्शन सी की बात कर लेते हैं। पी और निगेशन पी क्या आता है, टी आता है, टी आता है, टी और स्टेटमेंट क्या आता है, टी आता है, तो बेटा आपका आंसर ऑप्शन सी मिल गया। या फिर आप टेबल से भी जा सकते हो, बाय यूजिंग ट्रूथ टेबल भी आप कर सकते थे। हाँ, तो S one is true, which of following is not true, option में से कौन ट्रू नहीं है, नहीं है, ठीक है, तो यहां पे कुछ हो नहीं सकता, यहां पे मुझे टेबल ही बनाना पड़ेगा, टेबल ही बनाना पड़ेगा। अब मैं बना रहा हूं एस वन के लिए टेबल, तो आ, तीन वेरिएबल है ना, तीन वेरिएबल है, तो तीन वेरिएबल है तो पी क्यू, ठीक है ये आप कर लोगे ना, क्योंकि मुझे सिर्फ क्या करना है, ट्रूथ टेबल बनाना है दोनों का, इसका एक ट्रूथ टेबल बनाना है, देखना है कि टॉटोलॉजी आता है या कॉन्ट्रडिक्शन आता है, और इसका एक ट्रूथ टेबल बनाना है।
बाकी कुछ भी नहीं, बाकी इसमें करने जैसा कुछ भी नहीं। मैं भी ट्रूथ टेबल लगाऊंगा क्योंकि P इंप्लाइज Q और R क्या सिंप्लीफाई होगा, कुछ हो ही नहीं सकता सिंप्लीफिकेशन। मुझे इसको ट्रूथ टेबल से ही करना पड़ेगा, no other way, no other way. Negation of this Boolean statement, इसका मुझे क्या निकालना है, निगेशन। मेरे पास ऑप्शंस है, पहले तो मैं इंप्लीकेशन हटा दूं, निगेशन ऑफ फर्स्ट स्टेटमेंट और second statement as it is, ठीक है। ये आर क्यों आ गया बीच में, ठीक है, अब आ गए तो आ गया। हम्म, अब मुझे इसका क्या फाइंड करना है, निगेशन। इसका निगेशन मुझे फाइंड करना है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन, ये निगेशन हट गया, और का हुआ एंड, और यहां पे आर और निगेशन पी, ऐसे बन गया है, ठीक है। अब अपने पास क्या ऑप्शंस अवेलेबल है, ठीक है। इस पूरे स्टेटमेंट को एंड डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो P और Q एंड R एक स्टेटमेंट में आ गया, और P और Q और निगेशन P, देखो P और निगेशन P 2 होता है, T और N स्टेटमेंट T होता है, तो ये ये पूरा मिला के T होगा, ये पूरा मिला के T होगा, तो आंसर तो T आ रहा है फिर, आंसर तो फिर इस हिसाब से तो T आना चाहिए। हाँ, यहाँ पे P और Q एंड R और यहाँ पे एंड आता है, P और Q एंड R इसे दिया, P और Q एंड निगेशन P ऐसे आएगा, एंड आएगा यहाँ पे, एंड और नहीं। हम्म, तो यहां पे देखिए आप P और Q and R as it is है यहाँ पे, और यहाँ पे एंड मतलब मैं क्या लगा सकता हूं, कॉम्प्लीमेंट लॉ लगा, सॉरी डिस्ट्रीब्यूटिव लगा, लगा सकता हूं। P and negation P F आता है और Q and negation P, F और स्टेटमेंट स्टेटमेंट, तो P और Q एंड R और statement Q and negation P ऐसे, ठीक है। तो अभी अभी क्या सिंप्लीफिकेशन होगा, मुझे देखना पड़ेगा कि ये किसके इक्वल आता है। अब फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन और second statement as it is. तो निगेशन करने के लिए ये निगेशन हटाया, एंड हुआ और निगेशन अंदर दिया। हाँ, यहाँ पे और एक बार गलती हो गई, ये और का एंड करना मैं भूल गया, वही तो आंसर नहीं आ रहा ना, तभी मुझे शक आ रहा था कि ये ऐसे क्यों हो रहा है। ठीक है, अभी एंड एंड है मतलब मैं किसी भी दो को एक साथ ले सकता हूं, है ना, मुझे डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ के लिए जाने की जरूरत नहीं। यहां पे एंड एंड है ना, यहां पे क्या है, एंड एंड है, ये भी एंड है, ये भी एंड है, मतलब मैं इसको इसके साथ दे दूं तो P और Q एंड निगेशन P, ये एंड R बाजू में रखेंगे, तो ये P and negation P और Q and negation P and R, तो ये होता है F, F और स्टेटमेंट स्टेटमेंट। तो क्या ये मेरे पास आंसर है? सारा एंड में है ना, सारा एंड में है, negation P and Q and R, ये बना ऑप्शन सी। वेरी गुड। अब ये 2021 का क्वेश्चन है, फॉल्सी, टोटोलॉजी, इक्विवेलेंट जो भी हो, मुझे इसको सिंप्लीफाई कर देना चाहिए। पहले तो ये निगेशन, ये इंप्लीकेशन हटा दूं, या तो आप ट्रूथ टेबल से भी जा सकते हो जाना चाहे तो, और second statement as it is. पहले तो मैंने इंप्लीकेशन हटाया, अब मुझे क्या करना है, ये निगेशन अंदर देना है। तो ये निगेशन पी और negation of P implies Q and का बना और negation of Q implies R और आर। ठीक है, ये निगेशन खत्म हो गया चीज पूरी। निगेशन पी और निगेशन निगेशन पी और क्यू ये, और निगेशन निगेशन क्यू और आर और आर। ठीक है, सारी इंप्लीकेशन हटा दिए मैंने। अब अब एकदम आराम से सिंप्लीफाई करते रहेंगे। ये निगेशन अंदर दे दो, ये हो गया। ठीक है, यहां पे ब्रैकेट कर देता हूं और Q and negation R और आर।
ठीक है, इसका <coughs> टेबल बनाते तो भी अच्छा था, काफी लंबा हो रहा है अभी। ठीक है, एक का खेल देखो यहाँ पे, और और और, तो मैं जो चाहे एक साथ ले लूं, इन दोनों को एक साथ ले लेता हूं, निगेशन पी और पी एन निगेशन क्यू, क्योंकि मुझे यहीं पे सिंप्लीफिकेशन का चांस लग रहा है, है ना, और इन दोनों को एक साथ कर दूं। यहां डिस्ट्रीब्यूटिव लगाओ तो निगेशन पी और पी एंड निगेशन पी और निगेशन क्यू और क्यू और आर एंड निगेशन आर और आर, मतलब ये टी हो गया और ये ये भी टी हो गया। नेक्स्ट पेज पे देखो तो T and T and negation P और निगेशन क्यू, ये मेरा फर्स्ट ब्रैकेट है और मेरा सेकंड ब्रैकेट है और क्यू और आर, क्यू और आर और टी, और है एंड है और एंड है ना, अच्छा वहां पे एंड है, यहां पे भी एंड है, यहां पे तो एंड किया है मैंने, यहां पे एंड है। तो देखिए होता क्या है, T and statement statement, T and statement statement, यानी ये बन गया निगेशन पी और निगेशन क्यू और क्यू और आर। अब सारा और का खेल है, सारा खेल और का है, तो मैं इन दोनों को एक साथ ले लूं, इन दोनों को मैं एक साथ ले लेता हूं। अब बढ़िया बात हो गई, ये भाई सब टी आ गया, और टी और एनी स्टेटमेंट क्या होता है, टी होता है। तो मेरा फाइनली आंसर क्या रहा है, टोटोलॉजी। मैं सजेस्ट करूंगा कि इसकी बजाय आप क्या करो, ट्रूथ टेबल लगाओ। अगर ट्रूथ टेबल लगाएंगे तो अच्छा रहेगा, ट्रूथ टेबल लगाओ तो अच्छा रहेगा, इतना करने से अच्छा है कि ट्रूथ टेबल ही लगाना अच्छा है। ठीक है, हाँ अभी देखिए कि ये जो एक्सप्रेशन है ये किसके साथ इक्विवेलेंट है, किसके साथ इक्विवेलेंट है, मुझे ये निकालना है। पहले तो ये इम्प्लीके, इम्प्लीकेशन हटाएंगे जरूर, लेकिन आंसर भी इम्प्लीकेशन में चाहिए, बाद में इम्प्लीकेशन में लाएंगे। याद रखना ए इंप्लाइज बी क्या होता है, ये होता है निगेशन ए और बी, ये क्या होता है निगेशन ए और बी, ऐसे होता है। सो फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन और second statement as it is R and Q and P, ठीक है। अब यहां पे निगेशन पी और निगेशन क्यू ऐसे कुछ आएगा, और R and Q and P ऐसे आ रहा है, ठीक है। ये और और है ना, तो बाय यूजिंग एसोसिएटिव लॉ मैं निगेशन क्यू को यहां पे रख देता हूं। ऑप्शन आ सकता है क्या मेरे पास अभी भी? ठीक है, एक बार देख लेते इसको करके। ये सबके साथ तो जाएगा ना, सबके साथ जाएगा। एंड निगेशन क्यू और क्यू होगा टी, एंड निगेशन क्यू और P, T and T and statement statement, तो यहां पे होगा निगेशन क्यू और आर एंड निगेशन क्यू और पी, ऐसे, ठीक है। अब अगर हम देखें तो एक चीज आपको नोटिस की होगी आपने कि अगर मैं और दोनों को दे दूं, ठीक है, इसके बाद आप ट्रूथ टेबल से कर सकते हो, ट्रूथ टेबल, क्योंकि इस पे इससे सिंप्लीफाई हो नहीं रहा है, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि गो विथ ट्रूथ टेबल। ये क्वेश्चन ट्रूथ टेबल के साथ जाने लायक क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन सिंप्लीफाई नहीं हो रहा है, तो ट्रूथ टेबल के साथ सॉल्व करो इसे, इसे ट्रूथ टेबल के साथ सॉल्व करो तो आंसर बनेगा। चलो next question, if the truth values of the expression, ये एक्सप्रेशन है फॉल्स है, तो पी क्यू आर की वैल्यू निकालनी है, तो वन बाय वन ऑप्शन लेके जाना पड़ेगा। भाई अगर ये फॉल्स है, अभी एक अपन ने क्वेश्चन किया था, देखो ये अगर फॉल्स है ना, ऑप्शन से भी जा सकते हो जाना चाहे तो, या फिर अलग मेथड से जो मैंने इसके पहले भी डिस्कस की थी। तो ये वाला मुझे ट्रू होना चाहिए, ये वाला इतना वाला क्या होना चाहिए, ट्रू, क्योंकि इंप्लीकेशन में, इंप्लीकेशन में आंसर एफ तभी आता है जब first statement true and second statement false आ जाए, मतलब ये फॉल्स आएगा। तो पी एंड क्यू एफ आने के लिए एक ही चांस बचता है कि दोनों मुझे फॉल्स चाहिए, तभी पॉसिबिलिटी है। पी एंड क्यू फॉल्स कब आता है? अच्छा सॉरी, और टी, टी एन एफ भी तो एफ आता है, टी एन एफ भी एफ आता है, एफ एन एफ भी एफ आता है, ठीक है। तो यहां से कंक्लूजन नहीं निकाल सकते।
दूसरा चांस क्या है कि इसका वैल्यू क्या होना चाहिए, ट्रू होना चाहिए, इसका वैल्यू ट्रू होना चाहिए। तो P और Q and Q implies R and negation R, ये क्या होना चाहिए, ये ट्रू होना चाहिए। और एंड एंड है ना, तो हर एक ट्रू होना चाहिए, हर एक ट्रू होना चाहिए। अगर हर एक ट्रू होना चाहिए इसका मतलब आर एफ होना चाहिए। अगर निगेशन आर ट्रू होना चाहिए तो आर एफ होना चाहिए। आर की वैल्यू तो मिल गई भाई साहब, तो ये दो ऑप्शन तो मेरे चले गए, ये दोनों में से आंसर आएगा। अब जरा ध्यान से देखना, अब जरा ध्यान से देखना कि पी और क्यू, पी और क्यू ट्रू है, पी एंड क्यू फॉल्स है। इसका क्या मतलब हुआ? और में आंसर टू कब आता है? टी और टी, टी आता है, टी और एफ भी टी आता है, एफ और टी भी एफ। अच्छा, यहां से कंक्लूजन नहीं निकला, ठीक है। अब यहां पे यह आंसर ट्रू है, आर फॉल्स है। आर अगर फॉल्स है और आंसर तो मुझे ट्रू चाहिए, तो क्यू क्या क्या हो सकता है? क्यू की वैल्यू आर फॉल्स है ना, आर फॉल्स है। चलो ठीक है, मुझे अब ये दोनों ऑप्शन में से एक एक ऑप्शन में चेक कर लेता हूं। मैं अगर P की वैल्यू ट्रू ले लूं, Q की वैल्यू F ले लूं, तो क्या ये सेटिस्फाई होगा? T और F T satisfy, T and F F satisfy, क्या ये भी सेटिस्फाई होगा? देखिए Q की वैल्यू कितनी है, F, F implies F, क्या T आ रहा है? F implies F T आता है? हाँ आता है। चलो मैं इस वाले ऑप्शन पे लेता हूं, T implies F T आता है, T implies F T आता है, नहीं आता है, तो ये नहीं हो सकता आंसर, ये हुआ। बस इस तरीके से क्वेश्चन करने पड़ेंगे ऑप्शन से, ठीक है ना। इस तरीके से क्वेश्चन ऑप्शन से आपको जाने पड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, which of following statement is correct? Consider following three statement. If 3 plus 3 7, 3 plus 3 7, यानी ये क्या बन रहा है, ये क्या है, 3 plus 3 7, F implies 4 plus 3 8, मतलब ये ट्रू। बी क्या है, 5 plus 3 8, implies earth is flat, F, तो ये आंसर एफ आता है। ये both A and B are true, both A and B and true, A and B, T and F, Is true B, if A and B true बोला है उसने, then 5 plus 6 equal to 17. If both A and B are true, if both A and B are true का क्या मतलब निकल रहा है? If both A and B are true, if both A and B are true, लेकिन B तो ट्रू है नहीं, B तो ट्रू है नहीं, अर्थ इज फ्लैट फॉल्स है ना। If both A and B are true, अब both A and B are true मानना पड़ेगा। अब ये ट्रू मानेंगे, हाँ तो ये ट्रू मानेंगे तो T implies F कितना है, F, तो A is true, B and C are false, ये आंसर आ गया अपना, ठीक है ना, ये आंसर आ गया अपना। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, next question, which of following expression is tautology. बस भाई टॉटोलॉजी फाइंड करना है तो ट्रूथ टेबल से जाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें सिंप्लीफिकेशन होने का चांस नहीं दिख रहा है। अब इससे इक्विवेलेंट स्टेटमेंट क्या है, A implies B implies A, तो निगेशन A और B इम्प्लीकेशन A, तो निगेशन A और निगेशन B और A, सारा और का खेल है, तो और A और निगेशन B, तो ये T हुआ। हाँ, फर्स्ट स्टेटमेंट का निगेशन और second statement as it is. अच्छा ये मुझे क्या मिल रहा है, टॉटोलॉजी मिल रहा है। अब मुझे देखना है कि ऑप्शन में से कौन टॉटोलॉजी मुझे आंसर देता है, आंसर में से कौन टॉटोलॉजी है। क्या मैं ऑप्शन डी के लिए चेक करूं पहले, निगेशन ए और ए और बी, यस भाई साहब ये टॉटोलॉजी आता है, क्योंकि और निगेशन ए और ए टी, टी और एनी स्टेटमेंट टी, तो मेरा आंसर मिल गया option D. Yes absolutely. Next, negation of statement, इस स्टेटमेंट का निगेशन, पहले तो मैं इसको सिंप्लीफाई करूं, निगेशन ऑफ फर्स्ट स्टेटमेंट और second statement as it is.
अब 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 अपन इसका निगेशन करेंगे, अब इसका निगेशन करेंगे, अब इसका निगेशन करेंगे तो क्या होगा, P और R फर्स्ट स्टेटमेंट, ये निगेशन हट गया, और का बना एंड, ये negation Q and negation R। क्या कुछ कॉमन निकल सकता है? नहीं, कुछ भी कॉमन नहीं निकलेगा। ठीक है, ठीक है, ओके। तो मुझे क्या करना पड़ेगा अभी, इसको मुझे डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा इन दोनों के लिए। तो P और R and negation Q, अच्छा एंड है क्या, सब कुछ एंड पे है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट करने की जरूरत नहीं, एंड एंड है ना, एसोसिएटिव से काम चल जाएगा। ये डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा क्योंकि और एंड है, तो P एंड, ठीक है, मुझे नहीं लगता कि आ, ये पेयरिंग लेंगे, ये लेंगे, ये सिंप्लीफिकेशन लेंगे। एंड एंड है ना, तो इसके साथ मैं किसी भी को भी दे सकता हूं ना, जो भी मुझे काम का लगे, तो मैं इसे काम में लेता हूं। अब देखो डिस्ट्रीब्यूट यूज करेंगे, P and negation R, P and negation R और R and negation R and negation Q। तो यहां पे R and negation R F, F और स्टेटमेंट, F और स्टेटमेंट, स्टेटमेंट ये बचा, और एंड निगेशन Q बचा, बस इसके आगे कुछ नहीं हो सकता, इसके आगे कुछ नहीं हो सकता। ये बन गया आंसर ये। यस, तो इसके साथ ये छोटा सा टॉपिक था अपना मॅथेमॅटिकल रीजनिंग खत्म हुआ। बच्चे ये सारे कैटेगरीज हमने कवर किए थे, हर अलग अलग टाइप के क्वेश्चन किए। आई होप आप सभी को मजा आ रहा होगा इस पीवाईक्यू सीरीज में, ताकि आपका 6 अप्रैल का जो सेकंड सेशन हो अच्छे से जाए, इसके पीछे यही मतलब है। मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में जिसका नाम होगा आपका सीक्वेंस एंड सीरीज, जिसपे JEE Main एग्जैक्टली एक क्वेश्चन हमेशा आता है जिसमें एपी, जीपी, एचपी सीरीज ये सारी, सारी कॉन्सेप्ट्स लगेगी। Thank you.